राष्ट सर्पर्थम की बात कर्द करम में आप सभी राष्टवासियों का हारदी स्वागत है। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ा है कि पिछले दो दिन पहले हमें एक नोटिस मिला जो कि दिली सरकार दुवारा हमें भेजा गया था जिसमें कहा गया था कि आपको एक करोड से जादा की रखम का पेमेंट करिये वरना दस दिन में आपको हज मंजल खाली करना पड़ेग एक करोड 32 लाग का की रखम है इसमें ब्यास भी शामिल है तो मेरे खाल से इसलाम में तो हम सब जानते हैं कि ब्यास हराम है हमने एलजी साब के सामने अपनी बात रखी है और उन्होंने हमें पूरा अश्वासन दिया कि इंशालला जो बैस हो सकेगा इसमें किया जाएगा देखिए आपके माध्यम से मैं उनसे अनुरोद करती हूँ कि प्लीज ये नोटिस वापिस ले ले हज ऐसी चीज़ है देखिए कोई भी धार्मिक यात्रा हो या हज के माइने हर एक मुसल्मान जानता है हर एक हिंदू भी जानता है हर एक सीख जानता है ये हमारे मजभ का बहुत ही जरूरी एक हिस्सा है हमजान के इस पौवित्र महीने में ये मुकदस बरकतों रहमतों वाले महीने में आप जो हैं हज मंजल को बाकाइदा नोटिस दे रहे हैं और नोटिस क्यों दे रहे हैं कि आपने किराया नहीं दिया अब तक तो किराय के रगेजरी वाल ची को फिकर नहीं थी आठ साल से नौ साल से सब्सक्राइब काबिस है केजरिवाल जी आज तक तो उन्होंने नोटिस दिया नहीं यह नोटिस दो दिन पहले मिला है वो सब निकलेंगे और केजरिवाल जी से उनके सांसदों से उनके पार्षदों से और उनके विधायकों से पूछेंगे कि ये इस तरह का दुराचार क्यूं आज हम इस कार्षक्रम में आपसे बिदा लेते हैं आप अर्खवरों के लिए बने रहें राष्टर पर्थम बंदे मातराम जाग उठा है भारत